आज हम दुनिया में एक ऐसी जगह के बारे में आपको बताएंगे जहां पूरी ज़िंदगी में सिर्फ एक बार नहाती है महिला और वो अपने आप को फ्रेश कैसे रखती है, इसके बारे में हम बात करेंगे। दुनिया में एक ऐसी जगह है जहां पर महिलाएं पूरी ज़िंदगी में सिर्फ एक बार नहाती हैं। इसके बावजूद वो खुद को फ्रेश रखती हैं। इसके पीछे का सच जानकर आप हैरान रह जाओगे। आइए जानते हैं इन महिलाओं के बारे में। अफ्रीका के नॉर्थ वेस्ट नामीबिया के कुनैन प्रांत में रहने वाली himba जनजाति की महिलाएं ज़िंदगी में सिर्फ एक बार नहाती हैं, वो भी सिर्फ तब जब उनकी शादी होती है। उन्हें पानी का इस्तेमाल करना मना है, यहाँ तक कि वे कपड़े भी नहीं धो सकती। यहाँ की महिलाओं का त्वचा का रंग भी लाल होता है। इसके पीछे भी एक बड़ा कारण है। himba जनजाति की महिलाएं नहाने की जगह खास जड़ी बूटियों को पानी में उबालकर उसके धुएं से अपनी बॉडी को फ्रेश रखती हैं ताकि उनसे बदबू ना आए। इसकी खुशबू में इनकी बॉडी कभी ना नहाने के बाद भी फ्रेश लगती है। इस tribe की महिलाएं अपनी स्किन को धूप से बचाने के लिए खास तरह के लोशन का इस्तेमाल करती हैं। यह लोशन जानवर की चर्बी और हेमेटाइट यानी लोहे की तरह एक खनिज तत्व की धूल से तैयार किया जाता है। हेमेटाइट की धूल की वजह से उनके त्वचा का रंग लाल हो जाता है। ये खास लोशन उन्हें कीड़ों से काटने से भी बचाता है। कहा जाता है कि महिलाएं इस वजह से भी हेमेटाइट का इस्तेमाल करती हैं ताकि उनका रंग लाल हो जाए और वह पुरुषों से अलग दिखें। इन महिलाओं को रेड मैन के नाम से भी जाना जाता है।